दोस्तों नमस्कार, आज की जो समस्या है वो आप सभी के पास है। दोस्तों इस समस्या के बारे में ए टू जेड इंफॉर्मेशन हमारे पास आ चुकी है। जैसा कि आप सबको मालूम है, no signal Dish TV, free set, DD Free Dish पर नो सिग्नल से अभी आप सभी जूझ रहे हैं। हो न हो सन डायरेक्ट पर भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। अभी कोई भी खबर सन डायरेक्ट की हमें नहीं मिली है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस प्रॉब्लम का समाधान के साथ साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे ये प्रॉब्लम क्यों आई है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। नमस्कार, आपका वेलकम करते हैं Sahil Free Dish YouTube channel पर। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है आपको। जो ये समस्या आई है ये कभी कभार किसी न किसी satellite पर आती है। जो ये समस्या है दोस्तों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि बारिश और तमाम तरह की अन्य जो आपदा है, प्राकृतिक आपदाएं हैं, वो इस समय चल रही हैं। और बारिश की बात करें तो लग तो ये रहा था दोस्तों कि ये समस्या बारिश की है, मगर दोस्तों हमने जो DD Free Dish के सीनियर्स हैं उनसे हमने बात किया तो उन्होंने बस एक लाइन में मुझे जवाब दिया कि ओनली ये वेदर की समस्या है। तो मैं आपको दिखा दूं, ये आप लोग देख सकते हैं, ये मैंने मैसेज किया था तो मुझे जो जवाब आया है, इस जवाब में ये मुझे बताया गया है कि आ, कोई आइडिया नहीं है, लेकिन हाँ वैद वेड वेदर की ये समस्या है। मगर दोस्तों अब जो समस्या है उसको जो हकीकत, जो असल समस्या है वो एकदम मैं भी मैं समझ चुका हूँ कि क्या समस्या है। इसे आप लोग बड़े ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों ये satellite की समस्या है। ये आज जो टेक्निकल जो समस्या है, हम कह रहे थे कि प्रसार भारती के द्वारा ये जो टेक्निकल समस्या है, प्रसार भारती का जो सिस्टम है, जो सिस्टम satellite को भेजता है चैनल्स, उसकी समस्या है, उसकी ये समस्या नहीं है। ये जो मेन satellite है, जो यहाँ पे satellite है, मान लो ये प्रसार भारती है, प्रसार भारती यहाँ पे सिग्नल भेजता है और इस सिग्न ये सिग्नल सबके घरों में जाता है। तो जो ये चीज़ है, ये पॉइंट, इसे कहते हैं satellite, और इस satellite की ही समस्या ये है, बाकी और कोई समस्या नहीं है। अब ये satellite की समस्या एक घंटे में सही हो, दो घंटे में सही हो, या दोस्तों ना सही हो, किसी और satellite पर फिक्स करना पड़े DD Free Dish को, या दोस्तों और कुछ हो सकता है। मतलब इस ये जो समस्या है और कुछ हो सकता है, मतलब ये कि एक से दो घंटे में सही हो जाए, एक दिन में सही हो जाए, एक महीना भी लग सकता है। अब ये टेम्परेरी जो समस्या है ये कभी भी सॉल्व हो सकती है। मगर दोस्तों अभी का जो सीन है आप देख सकते हैं, एक दो तीन एच ई वी सी का box, M P E G two का box, normal M P E G four का बॉक्स, और सब के सब ब्रांडेड बॉक्स हैं। इनको लगाकर मैं पूरा एकदम नज़र बनाए रख हूँ। और बाकी जो हमारे सोर्स हम हमें बताए हैं वो सोर्स के माने तो सिर्फ ये समस्या dish TV DD Free Dish की नहीं है, dish TV free set Sri Lankan वाली satellite का और DD Free Dish की। आप तीनों को स्कैन करेंगे, तीनों के चैनल्स तो आते ही हैं, Dish TV के भी दो तीन चैनल आते हैं, फ्री सेट Sri Lankan satellite के भी चैनल तो स्कैन पे आते हैं, एम पी जी फोर की बात कर रहा हूँ, और DD Free Dish के तो चैनल आप लोग देखते ही हैं तीनों बॉक्सों में। तो दोस्तों इन तीनों बॉक्सों के चैनल्स हमें नहीं देखने को मिल रहे हैं। और एक चीज़ और आप लोगों ने नोटिस किया होगा, सिग्नल का एक लाइन होता है, एक क्वालिटी का लाइन होता है, और दोनों लाइनें जीरो पर हैं। अगर एम पी जी टू की बात करें तो जो स्ट्रेंथ की जो लाइन होती है वो तो है अस्सी नब्बे और कभी-कभी एकदम अनलॉक हो जाए, घट जा रही है, और जो नीचे वाली लाइन है वो पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं बढ़ रही है। तो दोस्तों ये satellite की समस्या है। लेकिन satellite की समस्या एक चीज़ और हमने यहाँ पर देखा, satellite की समस्या है, चलो ठीक है, जब मैं फ्रीक्वेंसी को नंबर्स को उसके चेंज कर रहा हूँ, जो ट्रांस फ्रीक्वेंसी होती है एम पी ई जी टू के, सिग्नल आ रहा है चला जा रहा है, तो satellite में भी जो समस्या है वो ज़्यादा गंभीर नहीं हो सकती है। ठीक है, ये सारी की सारी थ्योरी मैं अपनी बता रहा हूँ, आप भी ऐसा ट्राई कर सकते हो। तो अगर satellite में एकदम बिल्कुल प्रॉब्लम होती, ये होता कि अब दूसरी जगह DD Free Dish शिफ्ट होगा, तो ये भी नहीं है, DD Free Dish जहाँ पर है वहीं पर आपको देखने को मिलेगा। मगर जो ये समस्या है, ये समस्या किन कारणों से आई हो सकता है, मैं मुझे इतना ज़्यादा नहीं नॉलेज है कि वहाँ पे बिजली चमकती है तो कोई उस पर असर पड़ता है satellite पर या नहीं पड़ता है, ये तो मैं नहीं कह सकता। मगर दोस्तों जो भी समस्या होगी इसके बारे में बहुत जल्द हमें तमाम सोर्स के माध्यम से मालूम होगा। बाकी आप हमारे चैनल पर नज़रें जमाए रखें, जो भी पल पल की अपडेट होगी वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।